Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
कामेसु मिच्छाचार वीरमणि सिक्खापदं।
आज सम्राट अशोक यानी धम्म चक्रवंतु, इसको जो बोलते हैं ना धम्म चक्रवती सम्राट, तो ये जो ओरिजिनल शब्द है ये है धम्म चक्रवंतु, जहां ऊ लगा देते हैं यानी वाला। धम्म माने जो धम्म चलता है प्राकृतिक नियम, और चक्र माने धर्म का चक्र, यानी जिसको आप आठ तिली का अष्टांगिक मार्ग का चक्र बोलते हैं, या जो यहाँ फोटो में लगा हुआ है, या बारह तिली का, या चौबीस तिली का, या अड़तीस तिली का। तो वो जो धम्म चक्र है आठ तिली वाला, आठांगिक मार्ग वाला, उसको चलाने वाला, उसको घुमाने वाला। और पियदस्सी बोलते हैं, नाम उसका प्रियदर्शी है वैसे तो जो हिंदी में है, मगर पाली में पियदस्सी बोलते हैं। पियदस्सी मतलब जिसका दर्शन प्यारा है, जिसको देखने से अच्छा लगता है, प्रिय लगता है। और समरठ, समरठ का मतलब है जिसका राष्ट्र समता पर आधारित है। वैसे तो सम्राट बोलते हैं, सम्राट का मतलब होता है समता पे आधारित राष्ट्र, और समरठ का मतलब समरठ से सम्राट बना है। और फिर अशोक बोलते हैं, अशोक का मतलब अशोक, जिसको शोक नहीं। और फिर बोलते हैं उसको महान, मैं हान, जिसके महा के बाद में जो नय लग जाता है तो नाउन बन जाता है, यानी कि जो बड़ा है, महा माने बड़ा है। तो जितना भी आप सम्राट अशोक के बारे में, यानी धम्म चक्रवंतु पियदस्सी सम्राट अशोक महान के बारे में दो जयंतियां मनती हैं। एक जयंती अभी पहले गई थी, एक अभी आई है। कॉन्फ्लिक्ट है क्योंकि ओरिजिनल डेट का किसी को पता नहीं है, चलता है बस कहीं से कुछ मिल गया तो चल गया। फिर मान्यता हो जाती है, बुद्ध के बर्थ की भी मान्यता है, लोग बैठे उन्होंने एक मान्यता की और मान्यता फिक्स हो गई। पूरा त्रिपिटक पढ़ा, साहित्य पढ़ा, वो सारी सारी चीजें, डेट फिक्स का पता नहीं चलता क्योंकि डेट कैलेंडर नहीं है, कुछ नहीं है, पत्थर है तो पता नहीं चल पाता। तो वैसे दो डेट चलती हैं, अच्छी बात है, दो चलती हैं। हमारे महान पुरुषों की तो हर महीने कोई ना कोई डेट आनी चाहिए। मैं तो कहता हूं कि बुद्ध के बारह बर्थडे होने चाहिए और सब मनाएं, क्योंकि इस बहाने हम उनकी जानकारी, उनकी बात रिपीट करते रहते हैं, उसका जप करते रहते हैं, जप्ती करते रहते हैं। ये जप और जप्ती बड़ा इंपॉर्टेंट शब्द है और पाली का ही है। तो सम्राट अशोक की सारी बातें आपको किताबों में मिल जाएंगी, लेख मिल जाएंगे, आलेख मिल जाएंगे, शिलालेख मिल जाएंगे। और अब तो रिसर्च चल रही है तो ये भी पता चलेगा कि उनका राज्य कैसे चलता था, उनका संविधान कैसे चलता था, राज्य में शासन कैसा था, शांति कैसी थी, बहाली कैसी थी। आप जितना भी पढ़ोगे किताबों में यही मिलेगा, पर उन सफेद पन्नों में सफेद स्याही से क्या लिखा हुआ है, व्हाइट पेपर पे व्हाइट इंक से क्या लिखा हुआ है, वो जो अशोक ने पत्थर पे लिखवाया उस पत्थरों के पीछे क्या लिखा हुआ है, जो गुदा हुआ नहीं है, जो एनग्रेविंग नहीं है, और जो प्लेन है, सपाट है, वहां भी कुछ अक्षर लिखे हुए हैं।
आप अगर बाबा साहब के अनुयायी हो और बुद्ध के अनुयायी हो तो सफ़ेद स्याही से सफ़ेद अक्षरों को पढ़ना सीख लो। अगर सीखोगे नहीं और सफ़ेद पेज पे काली स्याही के अक्षर ही पढ़ते रहोगे तो आप उन्हीं अक्षरों में उलझे रहोगे। जब सम्राट अशोक की बात चलेगी तो आप उस, ये पूछना कि सम्राट अशोक ने जो महाभारत बनाया था, वो महाभारत कहाँ है? और महाभारत से भारत कैसे रह गया? फिर आप ये पूछना कि क्या महाभारत सम्राट अशोक से, सम्राट अशोक से पहले किसने बनाया? और इसको टुकड़े करने वाले कहाँ गए? कौन इसको भारत को, महाभारत का टुकड़े करने वाले वो कौन लोग थे और वो कहाँ छुपे बैठे हैं? वो किधर चले गए? फिर आप ये पूछना कि वो कौन लोग थे जिन्होंने सम्राट अशोक के पत्थरों को तोड़ा? क्योंकि आप एक ही बात बोलोगे कि पत्थरों पे ऐसा लिखा, ऐसा राज था, वैसा राज था, मगर कहीं भी आपका ध्यान इस तरफ़ नहीं जाने दिया जाएगा <coughs> कि पत्थरों को तोड़ने वाले लोग कौन थे। आपको भटका देंगे, वो कहेंगे पत्थरों को तोड़ने वाले किसी दूसरे धर्म के, किसी दूसरी मान्यता के लोग थे जो उस देश के नहीं थे। तो दूसरी मान्यता के या दूसरे मज़हब के जो लोग हैं, वो तो जब पैदा हुए थे, वो अशोक के बहुत बाद पैदा हुए, चौदह सौ साल पहले पैदा हुए और भारत में तो बहुत बाद में आए हैं। भारत में तो अभी आए हैं सात सौ आठ सौ साल पहले और सीधे अशोक तक नहीं पहुँच गए। उन्हें क्या पता कौन अशोक, कैसे पत्थर क्या नहीं है, वो तो पहले ही टूटे पड़े हैं। तो कोई भी मान्यता या कोई भी मज़हब या कोई भी मान्यता का व्यक्ति भारत में उनको तोड़ने नहीं आया और तोड़ने वाला छुप के बैठा हुआ है, अपनी पहचान निकलने से डर रहा है। इसलिए दूसरों के नाम लिख देता है कि ये उसने तोड़ा उसने तोड़ा और वो बात सर्टिफाइड नहीं होती। क्योंकि जब आप अशोक महान का ज़िक्र करोगे, सम्राट का ज़िक्र करोगे, तो आप इस बात का ज़िक्र करोगे कि उसके पत्थरों में जो समता का संविधान लिखा हुआ है, इस समता के संविधान से चिढ़ कौन रहा था, परेशान कौन होता? तो आपको बता दिया जाएगा कि बाहर का था, इधर का था, उधर का था, मगर आप सहज ज्ञान से, किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, सहज ज्ञान से खाली डेट ही पता कर लेना तो आपको पता चलेगा कि जब वो तोड़ा गया, जब वो हटाया गया, तो बाहर का आदमी कोई नहीं था। दो लोग तो थे यहाँ पे जो हम ज़िक्र करते हैं, एक तो समण थे और एक वमण थे। तो समण तो अपने राजा का, अपने सेनापति का, अपने जो साइंटिस्ट हैं, जो वैज्ञानिक हैं, जो डॉक्टर हैं, जो बिजनेसमैन हैं, जो किसान हैं, जो कृषक हैं, सारे समण हैं। तो समण तो अपना राज्य क्यों तोड़ेगा, क्यों अपने पत्थर तोड़ेगा, वो तो उसके फ़ायदे की बात है। तो आपका दिमाग इस बात में जाना चाहिए कि जो तोड़ने वाले लोग हैं वो कौन है। इतिहास को उस हिसाब से मत देखो जो आपके हाथ में किताब दे दे दी गई है। इतिहास को उस हिसाब से देखो जो किताब आपके हाथ में दी नहीं गई है, वो किताब कहाँ है।
जब आप पढ़ो कोई भी हिस्ट्री तो उसमें ये देखना कि इसमें मैं कहाँ हूँ, यानी हम कहाँ हैं इसके अंदर, क्योंकि हम तो हैं। अगर हमारा अस्तित्व है और हम यहाँ अथी हैं और हमारी एग्जिस्टेंस यहाँ है और हमारी एग्जिस्टेंस करोड़ों में है और 120 करोड़ों में है, तो अगर पन्ने लिखे जाएंगे इतिहास के 135, तो 15 पन्ने तो दूसरे हो सकते हैं, पर 120 पन्नों में तो हम होने चाहिए जब इतिहास लिखा जाएगा, क्योंकि इतिहास अगर लिखा जाए ठीक है तो कहानी पूरी लिखी जाएगी। तो वो 15 पन्ने तो दिखाई देते हैं, वो 120 पन्ने कहाँ हैं? और जो 15 पन्ने हैं उन पन्नों में हम कहाँ हैं, ये आपको ढूंढना पड़ेगा। और वो जो अक्षर लिखे हुए हैं वो उनके बीच में है, बिटवीन द लाइंस हैं। जो लाइंस होती हैं, ब्लैक लाइंस होती हैं, उनके बीच में जो व्हाइट लाइन होती है उस पर वो लिखे हुए हैं। अगर वो पढ़ने आपको आ गए, अगर वो समझ में आ गया तो दुनिया की सारी किताबें समझ में आ जाएंगी आपको। और अगर आप उन काली लाइनों में उलझे रहे तो आप एक तरह से कॉपी पेस्टर बन जाओगे। जैसे आजकल हम फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे किसी का मैसेज उठा के किसी का कॉपी कर देते हैं, किसी का उठा के किसी का कॉपी कर देते हैं, बिना सोचे समझे कि क्या चल रहा है क्या नहीं है। फिर तह तक नहीं पहुंच पाओगे, फिर जान नहीं पाओगे कि ये चीज चल क्या रही है और चला कौन रहा है और क्यों चला रहा है। इसलिए किताबों पे ज्यादा भरोसा नहीं करना चाहिए, किताबों के बीच में जो लाइन है उसको पढ़ के उस पर भरोसा करना चाहिए, सहज ज्ञान पे। किसी भी महापुरुष ने ये नहीं कहा है कि किताबों पे भरोसा करना चाहिए, सभी महापुरुषों ने ये कहा है कि तर्क पे कसना चाहिए, सहज ज्ञान से बुद्धि का इस्तेमाल करना चाहिए और लगातार लगातार तर्क शक्ति बढ़ाते रहना चाहिए। अगर आप तर्क शक्ति नहीं बढ़ाओगे, अगर आप उन किताबों के आर पार देखने की क्षमता नहीं बढ़ाओगे, तो उन वो किताबें आपको गुमराह कर देंगी, गुम कर देंगी, क्योंकि वो आपकी नहीं है, उसमें आपकी हिस्ट्री है नहीं। अगर आपकी हिस्ट्री होती तो बताया जाता कि आपका जो सम्राट अशोक है उसको इसलिए सम्राट बोलते थे क्योंकि उसका समता का राष्ट्र है, और समता के राष्ट्र को तोड़ दिया। ऐसा कौन व्यक्ति है जो समता के राष्ट्र का दुश्मन है, और वो है कहाँ, क्या कर रहा है, क्या नहीं कर रहा है, कौन बताएगा? वो व्यक्ति तो आपको बताएगा नहीं। पागल है क्या कि आपको किताब में लिख के अपना नाम बता देगा, पता बता देगा कि मैंने महाभारत का भारत बनाया? ये तो आपको ढूंढना पड़ेगा कि आपके महाभारत को भारत किसने बना दिया और ये कहाँ से चला आ रहा है। जो लोग ये कहते हैं कि अखंड भारत और विशाल भारत और पुराना भारत है, वो लोग कभी ये नहीं बताते कि जो विशाल भारत अखंड भारत था, इसका टुकड़े टुकड़े भारत कैसे हो गया, क्या दिक्कत हुई, किसने की, कौन लोग हैं। इतना आसान तो है नहीं। तो इसलिए वो लोग डरे बैठे रहते हैं कि कहीं अगर सम्राट अशोक दोबारा वापस आ गए तो लोग ये पूछना शुरू कर देंगे कि सम्राट अशोक गए क्यों थे और वो कौन से महानुभाव हैं, कौन से वीर लोग हैं, कौन से कायर लोग हैं जिन्होंने सम्राट अशोक के साथ घात किया, और वो कौन से घातक हैं और वो घात अभी भी कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, ये आपको समझ में आ जाएगा।
इसलिए आप ध्यान दोगे कि सम्राट अशोक की जो जयंती है वो अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए। क्यों होनी चाहिए अंतर्राष्ट्रीय? क्योंकि भाई वो अंतर्राष्ट्रीय आदमी है, वो अंतर्राष्ट्रीय आदमी है, वो अफगानिस्तान में भी है, वो पाकिस्तान में भी है, वो बांग्लादेश में भी है, वो मालदीव में भी है, वो श्रीलंका में भी है, वो बर्मा में भी है, वो नेपाल के अंदर भी है और ऊपर जो देश है उसके अंदर भी है। तो वो इन सारे देशों में महाभारत में है। आज उसके महाभारत के टुकड़े हो गए, पर उसका अंतर्राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय या इंटरनेशनल स्टेटस खत्म नहीं होता उसका, क्योंकि उसका नक्शा आज भी है भारत के अंदर कि कितना बड़ा साम्राज्य था और कितना बड़ा उसका सम्राट था। तो उसकी जयंती अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए, अंतर्राष्ट्रीय होनी चाहिए। तो कौन लोग हैं जो उसकी जयंती भारत में भी नहीं मनाने देना चाहते और उसके नाम पे छुट्टी होनी चाहिए? तो उसके नाम पे छुट्टी की तो बात छोड़ो, उसका राष्ट्रीय कार्यक्रम भी नहीं आता। जिसकी मोहर लगी हुई है, जिसके हर व्यक्ति की जेब में नोट रह जाता है, जो सारे के सारे पूरे संविधान का चिन्ह बना हुआ है, हर एक राज चिन्ह बना हुआ है, जो शेर की तरह चारों शेर दहाड़ के जिसने बनाए, जिसके शेर बने होते हैं, उसकी छुट्टी नहीं होती, उसके सरकार कार्यक्रम नहीं लगाती उसके। मतलब अपने सबसे महानतम राजा का कार्यक्रम नहीं लग रहा है, इसको कौन सोचेगा, इसको कौन बताएगा, इसको कौन देखेगा? इसलिए सम्राट अशोक की जो जयंती है वो आप बहुत कम में निपटा लेते हो। इसको तीन दिन पहले स्टार्ट करना चाहिए और सात दिन बाद तक चलाते रहना चाहिए, दस दिन तक लगातार रटते रहना चाहिए, जप करते रहना चाहिए, जप करते रहना चाहिए, जप भी करते रहना चाहिए। जप क्यों करना चाहिए? ये जो जप है और जो जपती है ये हमारी प्रक्रिया है। पहले हम अपने बच्चों को, क्योंकि पहले किताबें नहीं थी, कंप्यूटर। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
sangha शरणं गच्छामि।
sangha शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि sangha शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।